असलाम अलेकुम नासरीन मैं आपकी शेफ एसन जे आज आपके लिए एक बहुत मज़ेदार और सीजन के हिसाब से रेसिपी लेके आई हूँ और ये हैं आम की चटनी और दाल भरी रोटी आम की चटनी मोसली हम पका के बनाते हैं जो खटी मीठी एक चटनी बनती है कहरियों के लेकिन ये हम आम से बना रहे हैं और बहुत मज़ेदार है बहुत से लोग इस चीज को नहीं उन्हें बहुता कि आम के साथ भी मिर्चों का हम इस तरह कॉम्बनेशन बनाएंगे और ये इसी हम ने पकाया नहीं है इसको हम एने जिस तरह किया है वह मैं आपको आपके दिखाओंगी इसके अलावा आम के साथ अक्सर लोग पराठा भी अक्सर लोग वह खाया जाता है लेकिन अगर आप दाल भरी रोटिये पराठा क्ष्खेंगे तो आपको मज़ दूग नहाँ हो जाएगा इसका इसके साथ combination होता है बहुत मज़े का लगता है यह मेरी फैमिली रेसिपी है और मेरी फैमिली में मेरे वालिद और भाई पहन सब बहुत शौक से खाते हैं इस combination को तो आज में आप लोग के साथ यह शेयर कर रही हूं तो चलते हैं इंडिजिएंस की तरह जी जनाब आम का मौसम है आम की चटनी बन रही है बहुत मुफतर से इसमें इंडिजिएंस है आप देख सकते हैं मैंने आम लिए हैं तीन अदर और ने पील कर लिया है इसके अलावा पॉदीना है यह तकरीबान हाफ कप है मैंने इसको जब धो कर और पिर काटा तो यह दब इसके अलावा नमक और कोटी लालवेश बहुत सिंपल से इंडिजिएंस है अगर आपके पास आम सख्त हो मेरे पास आम नर्म है तो मैंने इसको क्यूब्स नहीं काटे हैं लेकिन अगर आपके पास आम सख्त हो तो उनके क्यूब्स काट लें और उसके बाद इसे ब्लेंड से और अगर आपके पास चौसा आम हैं तो उसे नर्म करके आप निकाल लें उसका गूदा यह इस तरह देखें और अब मैं इसे एक तफ़ा जो ब्लेंडर होता है उसमें ताके इसके सारे लंप्स निकल जाएं इसलिए मैं इसको ब्लेंडर में चला दूए जी यह देखें ज चंग सा बन गया है यह नहीं आने चाहिए इसलिए हम इसे एक दफ़ा ब्लेंडर में चला देखें जब यह नर्म होता है तो उसके बाद आराम से इस तरह करने से भी यह निकल जाता है तो अब मैं इसको पहले ब्लेंडर में चला लेती हूं आप चौपर में चला सकते हैं लेकिन चौपन में थोड़े से चंक साधा रह जाते हैं तो मैं इसे चला के ले के आती हूं फिर आपको बाफी मसाले दिखाते हूं जे नाजरीन ये देखिए मैंने स्मूथ सा पेस्ट सेयार कर दिया है और अब में इसमें आप लोग अपने हिसाब से भी नमक मिर्च कर सकते हैं वैसे इसमें हल्की सी मिर्च होती है बहुत तेज नहीं होती दूसरी चीज़ ये कि अगर आप लोग हरी मिर्चे पसंद करते हैं तो आप इसमें हरी मिर्चे भी एड़ कर सकते हैं इसके लावा में इसमें पॉदीना डाता है ये पूरा पॉदीना नहीं डाला है मैंने थोड़ा बचा लिया के ताफी था ये और अब ये समें ये गुठलियां भी शामिल करते हैं इससे एक तो बहुत अच्छा सा जो लोग गुठलियां चूशते हैं उनको बहुत मज़ा आता है और लुप भी बहुत अच्छा आता है क्योंकि लगता है कि आपने फ्रेश आमों का बनाया है यह नहीं कि हमने इसको जो टिंग में पल्क मिलता है उससे तयार किया है यह लिए हाथ आपके बहुत साफ होने चाहिए सारे प्रॉसेस में जब आप हाथों का इस्टमाल करें यह लिए यह हमारी मज़ेदार आम की चट अब हम इसके लिए पराठे तयार करेंगे और फिर आपको दिखाती है चने की डाल हमने ली है एक कप इसे मैंने अबाल की पीश लिया है इसने आप खड़ा खड़ा ओबालना है यानि अब का पाणी बच रहे दाल गए पानी बच रहे तो आप उसे ड्रेंड कर दीजें, बेस्ट होता है क्यूंकर लिक्विट दाल नहीं चाहिए और शो पर फर चॉपर में या आपके पास अगर सिल है चलुपटा तो आप पास पर पीसे तो बहुत अच्छी बात है और अगर आपके पास क्योंकि बाहर के लोगों के पास सिल बटा नहीं होता अवेलिबन तो उसके लिए एक आपको अल्टरनेट बताती हूँ कि आप अपना चॉपिंग बोर्ड लीजिए उसके उपर आपने डाल डाल के और आपका जो रोलिंग पिन या नी बेलन जो होता है आप उससे थोड़ा सा दबाएंगे तो बिल्कुल ये सिलका फैक्ट आता है मैंने इसको उसी पे पीसा है ये देख सकते हैं बिल्कुल ठीके तो ये आप की चने की डाल हो गई इसके अलावा पोदीना है एक कप वन टी स्पून नमक हाफ टी स्पून गरम मसाला वन टी हरी मेर्च आप अपने हिसाब से कर सकते हैं अगर जादा खाते हैं तो जादा डालें बच्चों के लिए हैं तो मट डालिए मैं अभी मिक्स कर रही हूं अगर आप यहां बच्चे हों तो आप उनके लिए बना के पराठे और फिर उसके बाद आप उसको बाद में भी शाम आप चाहें तो उबालते वे भी नमक शामिल कर सकते हैं नमक मिर्च आप अपने हिसाब से आगे पीछे कर सकते हैं अगर आप बढ़ाना चाहें या कम करना चाहें अगर आपको यह भी जो मैं आपको बता रही हूँ यह जादा लग रहा है तो आप इसको में कम डाल के mix करके चक सकते हैं क्योंकि जार सियत है boiled दाल है तो आप इसे आराम से चक सकते हैं अब इसे आप अच्छी तरह मिक्स कर लें और यह आपका जो की पराठों की फिलिंग है दाल परी रोटी की आप उसे घी लगा देंगे तो पराठा बन जाएगा बगार घी के बनाएंगे तो वो रोटी बन जाएगी तो बहुत मज़े की होती है इस्पेशली इसका दाल के प बगल्षाओं का कॉंबनेशन आम की इस चट्टनी के साथ बहुत मज़ेदार होता है और इसका एक अलगी फ्लेवर होता है लोक सरलोक आलू के पराठों के साथ भी खाते हैं लेकिन मैंने उसको भी ट्राइग किया है लेकिन जो मज़ा राल के पराठों इसका rice 2007 मैं आप जैसे रोटी का आठा होता है ऐसे ही आपने आठा घूल लेना है और वो आपका यह लिजे यह मिक्स हो गया आप इस पॉइंट पे चख लें अगर आपको लगे कि कोई चीज में कम है तो आप एट कर सकते हैं मेरे हिसाब से इसमें सब चीजें परफेक्ट हैं हर एक का अपना बहुत सिंपिल से इंग्रेंस हैं कोई असा नहीं लेकिन आप खाएंगे इससे किसी की दावत करेंगे तो आप बहुत इंजॉय करेंगे तो चलते हैं अब हम पराखे बनाते हैं जी नाजरीन तो आप हम पराखे बनाते हैं इसके दो मैठ थर्ड हैं मैं आपको दौनों एक मेंने थोड़ा नॉर्मल रोटी से बड़ा लिया है ठीक है और एक जगा हम दो पेड़ों से बनाएंगे यह दोनों तरीखे होते हैं जो आप होईजी लगे आप उस तरीखे से बना सकते हैं कि एक चूटे हैं भुरुक warp जो इस जो बनारी हों का साइज बढ़ा मैं अगरां Dollar खाए साइज के बना पेड़ा है तो आप सब्सक्रां सकते हैं मैं आप इन दोनों में इथर से पर प्राह बनाने जट्वर आए सबसे पहले हम सिंगल मेथाड पेड़े वाला बना रहे हैं जैसे कहते हैं चिंगेरी बना रहेंगे जब कोशिश करें कि बीच में से पतली ना हो उसका रीजन मैं भी आपको जब फोल्ड करूंगी तो आपको समझाऊंगी कि बीच में से पतली क्यों ना हो और इसे साइडों से थोड़ा पतला ही रखे हैं ठीक है और आप मैं इसमें ये फिलिंग जो हमने तयार की थी वो डालेंगी तो देखिए ये तकरीबन एक चमच दो चमच इसमें दो चमच फिलिंग हमने शामिल की है अब उसके बाद हम इसक इस तरह करने का फाइदा ये होता है कि इसमें जो हवा या बबल्स आ रहे होते हो निकल जाते हैं अब इसको हम आपको ये देखिए ये इस तरह इसको करते जाएं और ये इस तरह इसको मोड़ दिया और अब दुबारा से इसको हम चंगेरी के इस पर ले आते हैं थोड़ा हुश्की लगाएंगे और फिर इसके बाद हम इसको पहले हाथ से कोशिश करेंगे थोड़ा हम इसे बढ़ा लें होट हलके हाथ से सॉफ्ट हैंड से इसको हमने बढ़ाना है ये एक मीडियम साइज का पराठा हमारा तयार होगी है आप हम इसे सेखते हैं ये तावा हमारा रेडी है लोग मीडियम आँड पराठा डाल रही हैं थोड़ा बहुत हाथ से आप इसको चूले पे भी कर सकते हैं इसमें कोई ऐसा hard and fast नहीं होता अगर आप बगएर घी के बना रहे हैं तो आप इसे ऐसी सेख लें क्योंकि दाल भरी रोटी कहला दिया तो अक्सर लोग इसे बगएर घी के भी करते हैं कि हम पराठा बनाएं तो हमने तक पहले से थोड़ा सा घी डाल लिया घी डा के लीचे से थोड़ा थोड़ा वो पत्ने लगा है और हम इसको अलवदा भी करते जाएंगे बहुत ही मज़ेदार किसम के पराठे तयार होंगे आपके यह यह लीजे नाजरी आपको वज़ेदार किसम का पराठा एक मेथट जो तयार हो चुका है अब लेजे लेट में कालके आपको दूसरे मेथट से दिखा जाएं जी नाजरी आपको दूसरे मेथट पे आ गए हैं हमने दोनों दो पेड़ों की चिंगेरी तयार कर लिए देख स रखते हैं यह देखें थोड़ा दबा के पतला कर लें अब हम इस पे दो चमच हमने उस में थार्ट में भी दो चमच जाला था अर इसमें दो चमच यह बड़े साइस के जो स्पून होते हैं सर्विंग स्पून है एक तरह से हैं यह वही है लेकिन बड़ा साइस का सर्विंग स्पून ही यह देखिए यह इस पे इस तरह डालके और दूसरा पेड़ा जो मेथर्ड आपसे हैंडिल हो आप उस मेथर्ड से बना सकते हैं दोनों ही मेथर्ड सही हैं और उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बहुत हलके सॉफ्ट हैंड से हम इसे पेलेंगे पहले कॉर्णर्स दबाएं हमेशा उससे आपका यह लॉक भी हो जाएगा यह दूसरे मेथर्ड से हमारा पराटा तैयार हो गया अब हम इसको भी सेखते हैं आज हमारी मीडियम टू लो है तेज आज नहीं है और तवा भी हमारा काफी करम हो चुका था आपने इस पे धुआ उरते देखा ही था है यह लिए नाजरी दूसरा पराठा भी हमारा तैयार हो गया है यह जिए नाजरी वज़िदार प्रसिंद के डाल के पराठे या डाल भरी रोटी तैयार है और आप इसे आम की चट्नी के साथ जो हम पहले तयार की थी आपको दिखाई थी इसके साथ enjoy करें बहुत मज़िदार डिश है इवन आप इससे किसी की दावत भी करेंगे तो खुश हो के जाएगा आम का मौसम हो और आम की चीज़ें ना खाई जाएं ये तो जयाती हो जाती है तो enjoy करें जिद्वाओं में याद रखें अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें इजी वे में आपको आसान से आसान और मज़ेदार डिशिस आपक लाइक लिखा होता है तो उसका बटन जरू दबाएं अपने कॉमेंट्स करें बताएं कि आपको क्या चीज अच्छी लग रही है क्या चीज आपको मजीद सीखनी है तो मैं वो भी जरू सिखाऊंगी इंशाल्ला इजी वे में तो इंशाल्ला फिर में लेंगे नेक्स फिर घचिज दने कानी बता टार ँमें लाइक गडारा इंशाल्ला में है क्षिखक लाइक